हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका क्रिष्णा पांचार रस्वय में और आज हम बनाने जा रहे हैं हरे मटर की कड़ी तो चिली बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए फ्रेंड सबसे पहले हम वन फोर्थ कब जितना पेशन ले लेंगे और इसके साथ हम एड़ करेंगे आधा कब जितना दही तो दही फ्रेंड सेकर थोड़ा सा खटा होगा तो यह जो कड़ी है वो बहुती स्वाधिश्ट बनेगी और इसके साथ हम थोड़े सुखी मसाले आड़ करेंगे एक चोथा चमच हल्दी पाउडर आधा चमच लाल मिर्ज पाउडर और आधा चमच धन्या पाउडर और इसके साथ हम आधा चमच नमक आड़ करेंगे और इन सारी चीजों को फ्रेंट्स अच्छे से हम बिला लेंगे तो ये हरे मटर की जो कड़ी है फ्रेंट्स खाने में बहुत ये अच्छे लगती है आप एक बाद जरूर राय करें और ये देखी बहुत अच्छे से इसे हमने मिक्स कर लिया है और इसके बाद हम इसमें पानी आड़ करेंगे तो एक कब जितना हम इसमें पानी आड़ करेंगे और अच्छे से सभी चीजों को हम मिला लेंगे तो जब भी फ्रेंट्स आप कड़ी बनाएं तो इस जो घोल है उसे आप जितना फेंटेंगे उतनी ही जो आपकी कड़ी है वो सॉफ्ट बनेगी और टेस्टी बनेगी तो अच्छे से हम इसे फेट लेंगे तो इसे देखें कड़ी बनाने के लिए घोल हमारा तयार हो गया है इसे कवर कर लेंगे और साइट पे रख लेंगे और यहां फ्रेट्स मेंने कड़ाई ले लिए है गया साउन के लिए है और इसमें हम डाल देंगे दो टेबल स्पून ओईल तेल को हम धीमी आज पे गरम होने देंगे तो देखें तेल हमारा गरम हो गया है और इसमें हम एड़ करेंगे एक चोथाई चमच जितना मेथी दाना एक चोथाई चमच राए दाना और आधा चमच जीरा और इसके साथ ही फ्रेंड्स हम एड़ करेंगे एक चोथाई चमच जीरा हिंग तीन से चार लसुन के कलिया मैंने बारी कट कर ली है उसे एड़ करेंगे हम और थोड़ा सा अद्रख हम एड़ करेंगे और इसके साथ ही दोहरी मिर्ची मैंने बारिक काट के इसमें अच्छे से मिला लेंगे और इसमें फ्रेंट्स मैंने ये एक छोटी सी प्याज जिसे मैंने बिल्कुल बारिक कट कर लिया है तो इसे हम अच्छे कर लेंगे इससे फ्रेंट्स हमारी जो ग्रेवी है कड़ी के लिए वह बहुत अच्छी बनेगी तो प्याज आप जब आड़ करें तो एक्दम से बारिक काट के आड़ करें अच्छे से मिला लेंगे और गुल्टन डाउन होने तक हमें से भून लेंगे तो दीखिए दिरे दिरे प्याज का जो कलर है वह चेंज होता जा रहा है और यह देखिए अल्मूस्ट हमारी जो प्याज है वह बहुत अच्छे से पूंच चुकी है और अब फ्रेंट्स इसमें हम थोड़े से और सुखे मसाले एड़ करेंगे एक चुथाय चमच हल्दी पाउडर एक चुथाय चमच हिलाल मिर्च पाउडर एड़ करेंगे और एक चुथाय चमच हम इसमें धन्या पाउडर एड़ करेंगे और इसके साथ ही एक चुथाय चमच नमक पी आड़ करेंगे और थोड़ा सा हम पानी एड़ करेंगी क्योंकि हम ग्रेवी बना रहे हैं और इसी ग्रेवी में हम मतर को पकाएंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम है वो दीमी रखेंगे हम मिडियम को लो फ्लेम पे रखेंगे हम तकि मसाले जले नहीं और अब इसमें एड़ कर लेंगे वन फोर्थ कप जितने हरी मतर के दाने तो यह फ्रेश मता रहे हैं आप अच्छे से वाश कर ले और फिर आप इसमें एड़ कर लें अच्छे से मिला लेंगे और कडाई को फ्रेंट्स हम कवर कर लेंगे और मिटियूम टू लो फ्लेम पे दो से तीन मिनिट हमेशे पकाएंगे तो यह देखें मटर हमारे बहुत अच्छे से पक गए हैं एकदम से सॉफ्ट हो गए हैं और यह थोड़ा सा इसे हम मिला लेंगे एक बार तो यह मसाली में फ्रेंड्स मटर को पकाने से क्या होगा मटर का जो कलर है वो भी ग्रीन रहेगा और कड़ी भी बहुत ही स्वादिश्ट लगेगे और अब हम इसमें एड़ कर लेंगे यह जो घूल बना के रखा है हमने कड़ी का हलके हातों से मिक्स कर लेंगे और इसमें अब हम एक बब जितना पानी ओड़ करेंगे तो इसे फ्रेंड्स हम कंट्यूरिसली चलाते रहेंगे तो बिल्कुल भी आमें इसे छोड़ना नहीं है, कंटिनिसली चलाते रहना है, नहीं तो यह जो दही है वो भी फट सकता है, और जब दही फट जाएगा तो कड़ी में वो स्वाद नहीं आएगा, तो जब तक उबाल नहीं आए तब तक आप इसे कंटिनिसली चलाते रहें, और अब ये देखिए इसमें उबालाना शुरू हो गया है, तो इस समय हमें 3-4 मिनिट कड़ी को पकाना है, तो इसमें अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी और भी एड़ कर सकते हैं, और मैंने ये कड़ी की थोड़ी सी थिक consistency रखी है, तो देखिए अच्छे से मिला लें है और ये देकí 3 मिनिट हो चुके हैं, और मुस्ट हमारी कड़ी बन के तयार हो गई है, और इसमें हम डाल देंगे खुब साहरा धनिया, हल के हाथों से मीक्स कर लेंगे, गैस बन कर लेंगे, तो फ्रेंट्स हरे मटर के कड़ी हमारी हमारी बन के तयार है, आपको मेरी कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और ये रेसेपी आप एक बाद जरूर ट्राय करें धन्यवाद कर दो